गीता का पति मदन बाँस की टोकरी और दौरा बनाने का काम करता था, पर एक हादसे में वो दोनों पैरों से अपाहिज हो गया, इसलिए गीता के ऊपर ही घर और बाहर के काम की ज़िम्मेदारी आ गई। छठ पूजा के दिन करीब आ रहे थे। गीता बड़ी मेहनत से दिन रात एक करके बाँस के सूप और दौरा बना कर तैयार कर रही थी। बाज़ार जाते हुए गीता ने अपने बेटे राजू से कहा, बेटा मैं सामान बेचने जा रही हूँ, तू कहीं बाहर खेलने मत चले जाना, तेरे बाबा को किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो परेशान होंगे। राजू ने कहा, ठीक है माँ, तुम काम पर जाओ, मैं बाबा का ध्यान रखूँगा। गीता सामान बेचने बाज़ार चली जाती है। वो स्वयं से निराश होकर कहती है, कितनी देर हो गई, अभी तक एक भी दौरा और सूप नहीं बिका, कैसे होगा सब। सोचा था छठ पूजा के दिनों ये सब बेचकर थोड़ी कमाई हो जाएगी। हे छठ मैया, मैं क्या करूँ। गीता निराश होकर घर वापस लौट आई। उसके पति मदन ने बिस्तर पर लेटे हुए पूछा, क्या हुआ गीता, तुम इतनी परेशान क्यों हो? गीता ने कहा, आपको पता है एक भी दौरा और सूप नहीं बिका, छठ पूजा में कमाई नहीं हुई तो कैसे घर खर्च चलेगा। मदन ने कहा, चिंता मत करो, अभी छठ पूजा को तीन दिन बाकी हैं और तुम तो छठ मैया पर विश्वास करती हो ना। छठ मैया का नाम लेकर कल फिर से सूप और दौरा बेचने जाना। मुझे विश्वास है छठ मैया हमारी सहायता ज़रूर करेंगी। राजू ने गीता से कहा, माँ तुम छठ पूजा में खीर पूड़ी बनाओगी ना, मुझे खीर पूड़ी खानी है। गीता ने कहा, हाँ बेटा, इस छठ पर तेरे लिए खीर पूड़ी ज़रूर बनाऊंगी। गीता छठी मैया की प्रतिमा के सामने हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हुए कहती है, हे छठी मैया, कल मेरा सामान बिक जाए, आपके नाम में बहुत शक्ति है माँ, आपने हमेशा दुखियों की सहायता की है, मैया मेरी सहायता करना। अगले दिन गीता छठ मैया से प्रार्थना करके सूप और दौरा बेचने निकल पड़ती है। बाज़ार में ज़ोर ज़ोर से कहती है, सूप ले लो, दौरा ले लो। एक की एक दंपत्ति आते हैं, उनके सामने गीता कहती है, बहन जी ले लो, छठ मैया के नाम का ले लो, कुछ खरीद लो भैया जी, आज सुबह से बोहनी नहीं हुई। उसकी पत्नी कहती है, सुनो जी, बड़ी दुकान से खरीदेंगे, पता नहीं ये बाँस की टोकरी पुरानी लग रही है और सूप भी मैले हैं। गीता कहती है, ले लो भैया सूप, बाँस की टोकरी ले लो। गीता मिन्नतें करती रहती है पर वो नहीं नहीं हमें नहीं लेने, ऐसा कहकर निकल जाते हैं।
गीता स्वयं से कहती है, सब लोग बड़े बाजारों से खरीद रहे हैं, क्या करूँ छठी मैया, मेरी मदद करो माँ। गीता निराश होकर घर वापस लौट आती है। राजू कहता है, माँ भूख लगी है, अच्छा हुआ तुम आ गई। गीता कहती है, रुक मैं तेरे लिए कुछ खाने को बनाती हूँ। गीता ने देखा चावल थोड़े ही थे, वो उन्हें ही बना रही थी। गीता बिल्कुल चुपचाप और उदास थी। मदन और राज वो थोड़े से चावल उबालकर मदन और राजू को दे देती है। मदन भी उसके चेहरे की उदासी और परेशानी देख रहा। गीता फिर से छठ मैया की प्रतिमा के सामने हाथ जोड़कर प्रार्थना करने लगी, हे छठ मैया, आप तो बहुत दयालु हो, मुझे हमेशा यही विश्वास रहता है कि आप हम गरीबों की ज़रूर सुनोगी, पर अगर कल भी मेरी कमाई नहीं हुई तो मुझ गरीब की छठ पूजा का क्या होगा? कैसे खीर पूड़ी और ठेकुआ का भोग लगेगा? माँ मेरी मदद करो। गीता का मन परेशान था। मदन अभी सो रहा था। गीता सुबह सुबह उठकर घर से निकल गई और बाजार पहुँच गई और ज़ोर ज़ोर से कहने लगी, सूप ले लो, दौरा ले लो। सूप और दौरा लेकर बैठे बैठे गीता को शाम हो जाती है, पर ना जाने लोग गीता की ओर देखते और मुँह फेर कर सामान अच्छी दुकानों से खरीदने लगते। शायद गरीब गीता के फटे हाल कपड़े और मैली चप्पल देखकर लोग उससे कुछ नहीं खरीद रहे थे। गीता उदास होकर सोचने लगी, मैं घर जाकर क्या बनाऊँगी, क्या खिलाऊँगी? हे छठ मैया, आप कहाँ हो? मैया मेरी मदद करो। परेशान हालत में गीता रोने लगी। उसका छठ का व्रत था, वो भूखी प्यासी थी। रोते हुए वो बेहोश हो गई। इधर स्वर्गलोक में माता छठी से नारद मुनि बोले, देवी छठी, ये आपकी कैसी लीला है माँ? आपकी भक्त गीता ने आपका छठ व्रत रखा है, वो भूखी प्यासी धरती पर बेहोश पड़ी है। छठी मैया बोली, देवर्षि नारद, मैं अपने भक्तों के विश्वास को कभी भी डगमगाने नहीं दूँगी। मेरा छठ रूप इस प्रकृति और भक्तों के कल्याण के लिए हुआ है। जो कोई भक्त प्रेम और श्रद्धा से मुझे याद करेगा, मेरा आशीर्वाद सदैव उनके साथ रहेगा। आप चिंता ना करें देवर्षि नारद, मेरे होते हुए मेरी भक्त गीता को कुछ नहीं होगा। देखते ही देखते छठी मैया एक बूढ़ी औरत का रूप ले लेती हैं और गीता के सिर पर हाथ फेरती हैं तो गीता आँख खोलने लगती है। छठी मैया कहती हैं, बेटी क्या हुआ, उठो। गीता होश में आ जाती है और पूछती है, आप कौन हैं माँ? छठी मैया कहती हैं, बेटी मुझे अपनी माँ ही समझो। गीता हैरानी से धीमे स्वर में कहती है, माँ। छठी मैया कहती हैं, मैं तो तुमसे दौरा और सूप लेने आई थी। हमारे घर परिवार में सभी बहू बेटियों ने छठ व्रत रखा है, इसलिए सूप और दौरा दे दो। गीता खुशी से बोली, हाँ माँ भी देती हूँ।
गीता की खुशी का ठिकाना नहीं रहा, उसकी आँखों में आँसू थे। वो सारा सामान बांधकर बूढ़ी अम्मा को दे देती है। बूढ़ी अम्मा पूछती हैं, बेटी, इस सारे सामान की कितनी धनराशि हुई? गीता कहती है, माँ, इस मुसीबत की घड़ी में आपने मुझसे सामान खरीदा है, आप अपनी इच्छा से मुझे कुछ भी धनराशि दे दीजिए, मैं छठ मैया का आशीर्वाद समझकर रख लूँगी। बूढ़ी अम्मा बोली, ठीक है बेटी, ये पोटली रखो, इसमें तुम्हारे सारे सामान की धनराशि है। बूढ़ी अम्मा सारा सामान लेकर एक टांगे में रखवा देती हूँ। छठी मैया पुनः स्वर्ग लौट जाती हैं। नारद मुनि छठी मैया से कहते हैं, छठी मैया आपकी जय हो, आज तो आपकी अद्भुत लीला देखकर मेरा भी मन खुशी से प्रफुल्लित हो गया है। छठी मैया नारद मुनि जी से कहती हैं, देवर्षि नारद, अब आप ब्राह्मण के वेश में ये सारा सामान ले जाकर उन गरीबों में बांट दीजिए जिन्होंने मेरे नाम का व्रत और पूजन किया है। वो इस सामान से पूजन करके मेरा आशीर्वाद ग्रहण करेंगे। नारद मुनि ने कहा, जो आज्ञा मैया। सही कहते हैं, जो कोई भी छठ पूजा करता है उसके सारे संकट आप दूर कर देती हो। आपका व्रत निसंतान को संतान, निर्धन को धन देता है और रोगी को निरोगी बना देता है। जो कोई भी सच्चे भाव से छठ पूजा का व्रत और पूजन करता है उसके घर में सदैव सुख समृद्धि का वास होता है। उसके पश्चात नारद मुनि ब्राह्मण के वेश में मंदिर के बाहर सारा सामान लेकर खड़े हो जाते हैं और मंदिर में आने वाली ज़रूरतमंद महिलाओं को छठ पूजा के लिए सारा सामान बांट देते हैं। सब औरतें खुशी से सामान लेकर अपने घर जाती हैं। उधर गीता भी वह पोटली लेकर अपने घर पहुँचती है। आज उसका सारा सामान बिक गया था। घर पहुंचकर गीता ने मदन को सारी बात बताई। जैसे ही गीता ने पोटली खोलकर देखी वह हैरान रह जाती है। वह हैरानी से कहती है, इतने सारे सोने के सिक्के! सुनो जी, यह तो देवी मैया का चमत्कार है। कहीं सचमुच तो देवी मैया ही मेरी मदद को नहीं आई थी और मैं उन्हें पहचान नहीं पाई। मदन कहता है, ठीक कह रही हो गीता, सच में देवी मैया ही आज तुम्हारी मदद को आई थी। उन्हें पता है तुमने उनके नाम का छठ व्रत रखा है, इसलिए तुम्हारे व्रत को संपूर्ण करने के लिए वह रूप बदल कर आई थी। गीता कहती है, देवी मैया आपकी जय हो, छठी मैया आपने तो मेरी झोली खुशियों से भर दी, माँ आपकी जय हो। इसके पश्चात गीता सभी रीति रिवाजों के साथ पूर्ण विधि विधान से छठी मैया का व्रत रखती है। घाट पर जाकर सूर्य भगवान को जल देती है। छठ मैया के नाम का पूजन करके अपने व्रत को पूर्ण कर उस दिन से छठ मैया के आशीर्वाद से गीता की ज़िंदगी के सारे दुख दूर हो जाते हैं। उस धनराशि से गीता मदन के पैरों का इलाज करवाती है और कुछ समय बाद मदन फिर से चलने लगता है। वे दोनों मिलकर हाथ जोड़कर छठ मैया को धन्यवाद देते हैं।